Hey guys, what's up? तो सुवागत थाप का एक नए वीडियो में एक लंबे ब्रेक के बाद आपके से मिल रहा हूं और मिलना ही था क्योंकि ये वीडियो जो है वो बहुत ही सिग्निफिकेंट है इसके बार में आपको कई सारे इंडियन न्यूज आटलेट से तो उसकी खबर मिली है लेकिन उस देश के मीडिया का क्या रियाक्शन था वो आपको देखने को नहीं मिला तो वो मैं आपको ट्रांसलेट करके आप तक पहुचा रहा हूं और वेरी अनफॉचनेट कि ऐसे इंसिदेंस के बार में मुझे अब पता चल रहा है क्योंकि हमारे जो NCRT, हमारे जो बुक्स है वहाँ पे भले ही Islamic rulers को glorify करने वाले बहुत सारे history लिखा हो लेकिन ऐसे इंसिदेंस के बार में लिखा नहीं है और इसलिए क्योंकि ऐसे इंसिदेंस हालाकि ये जो रिलिक्स है कुईन केते बन की वह बहुत पहले ही handover हो जाना चाहिए था लेकिन obviously इंडिया में इंडिया के जो peacefuls है और liberals है वह इसके against में था इसलिए इस वीडियो में ये mention है कि इंडियान सरकार और जॉर्जियन गर्वर्मेंट चर्च तीनों को ही बहुत तीन साल तक hard work करना पड़ा ये decision तक पहुँचने के लिए और obvious सी बात है कि इससे ऐसे decisions को तो हमारे देश के liberals और जो peacefuls है वो oppose करेंगे ही even if not all, many so क्यों करेंगे क्योंकि इससे उनका past जो है फिर से दुबारा exposed होता है और again हमारे देश के जो पदमावती है उसी incident की basically ये repetition है जिस महारानी केतवन की relics इंडिया ने जोड़िया को लोटाया उनकी स्टोरी भी कुछ हमारे पदमावती जैसे ही है वो basically उनको captive बनाया गया था और ये Islamic rulers चाते थे कि वो उनके हारेम का एक हिस्सा बन जाए जो obviously उन्होंने oppose किया जिसके चलते उनका murder हो गया इन Islamic rulers के द्वारा तो उनका जो relics है वो इंडिया ने जोड़िया को लोटाया है तो चलिए सबसे पहरे वीडियो देख लेते हैं उसके बारे में इसके बारे में डिटेल में डिस्कॉशन करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आज के स्पॉंसर के बारे में बात करते हैं आज के स्पॉंसर है Englishlogica.com ये एक online English learning platform है लेकिन इसमें कई सारे features है जो इसको बिल्कुल unique बनाते हैं तो सबसे पहले तो ये बता दो कि ये website completely free है और इसको join करने के लिए आपको एक पैसा भी खर्च नहीं करना पड़ेगा अब हम देख लेगते हैं कि इसमें कितने सारे features है इसमें आपको मिलेगा job interviews के लिए sample interview questions and answers useful vocabulary और sample interviews comments के format में GRE, GMAT, civil services और banking से जोड़े useful vocabulary और fully solved reading and comprehension passages IELTS और TURFL के fully solved exam sections और sample interviews comics के format में teachers के लिए भी यहापे special materials है जैसे की mind maps, diagrams, etc. जो कि आपको English grammar पढ़ाते वक्त काफी useful होगा उसके बाद है business English जहाँ पे आपको meetings, presentations, public speaking के knowledge के साथ-साथ मिलेगा बहुत सारे role plays in comics format and last but not least English for school students students को यहाँ पे बहुत सारे reference materials मिलेंगे जैसे की vocabulary, collocations, video dictionary, creative writing, real life scenarios for spoken English और exam preparations तो आज ही विजिट कीजिए Englishlogica.com पे और घर बैटे professionally English सीखिए और वो भी बिल्कुल फ्री में जॉर्जिया हमेशा से रानी केत्विन के पवितर अस्थियों को निशानी के तौर पर पाना चाते थे अंत में अफशेशों को समालने करने ने वरतमान भारत सरकार दोरा लिया गया था जो बात में जॉर्जिया के केथॉलिक कुलपती के आधार पर प्राप्त हुआ था यह बहुत पवितर जॉर्जिया से संबंदित है और यह भारत सरकार का एतिहासिक निर्णा है रानी केडवन ने शहीद होना उचित समझा लेकिन इसलाम को खुबूल करने से इनकार कर दिया सदियों पहले रानी केडवन को इसलामिक शाषक ने शहीद के रूप में मार डाला था उनके अंगों का पवित्र हिस्सा नीजी पुरातत्र के रूप में जॉर्जिया लोटा दिया गया खुदाई के तोरान उनके धायने हाथ का एक टुकरा मिला यह 2015 में भारत की विरासत का एक हिस्सा बन गया इसे भारत के गोवा पुरा तत्विक संग्राले में रखा गया था क्योंकि भारत में लागु नियमों के अनुसा इसमारक या मंदिरों को दूसरे देश में अस्थान तरित में ही किया जा सकता था कि भारत रानी के अंग के पवित्र हिस्से को उसकी मात्र भूमी में वापस कर देगा गिसे लेकर एक समारो भी मनाया गया हमारी तीन साल की मैनत से ये समभव हो पाया हमारी चर्च, हमारी सरकार और भारत की वर्तमान सरकार हम भारत के प्रधान मंत्री का दिल से धन्यवाद करते हैं परसनली भारत की प्रधान मंत्री का मेरे साथ एक बहुत अच्छा रिष्टा है साथी मैं भारत की विदेश मंत्री स्री शुब्रमानियम जैशंकर को भी दिल से धन्यवाद करता हूँ भारत की विदेश मंत्री ने कहा कि उन्हें जॉर्जिया में बहुत प्यार, सम्मान और आश्रिवाद मिले मैं जॉर्जियन्स को दिल से थैंक्स कहना चाऊंगा, जॉर्जियन्स बहुत अच्छे लोग होते हैं महारानी के रेलिक का एक पार्ट भारत में भी रखा गया है, हमारे कॉमन पास्च के सिंबल के तौर पे यह हमारे लिए एक ट्रेजर के जैसा है, महारानी केतवन की कहानी, बहादूरी की कहानी है और हमें हमारे ट्रेडिशन और जॉर्जिया के ट्रेडिशन पे गर्व है और हम उनका सम्मान करते है राने केतवन की अवर्षिश भारत में पाया जाना हमारे देशों के बीच एक ब्रिज जैसा है और हम दोनों देशों की एक उज्जल भविश्ची की प्रतीक है आने वाले समय में हम दोनों देशों की ही बच्चे इनी स्पिरिचुलिटी, शान्ती और दोस्ती के राह में चलेंगे भाशन के बाद उन्होंने जॉर्जिया के रास्टपती के साथ साथ प्रधान मंत्री और उनके जॉर्जिया इस समक्ष के साथ दुई पक्षिये बैठक की इस एतिहासिक निर्ने के कारण उन्हें गले लगाने के सम्मान के साथ शुरू किया गया था उन्होंने शंतोस व्यक्त करते हुए कहा कि भारत के छद्र जॉर्जिया में पढ़ने के लिए बहुत ही उच्सुक है बैठक में दोनों देशों के बीच संबंधों को लेकर चर्चा हुई जिससे आगे भी दोनों देशों के बीच में गहरे संबंध बने रही आज का दिन भारत और जॉर्जिया के रिष्टे में एक नए दौर की शुरुवात है शायद हमारे महारानी नहीं इस संपर को स्थापिक करने में हमारी मदद की है 1224 में शाह अबास रानी केद्विन को इसलाम में परवर्थित कराना चाहते थे और उन्हें अपने हरम में लाना चाहते थे लेकिन रानी ने अपना धरम बदने से इनकार कर दिया इसलिए उन्हें मार दिया गया हाथ की हड़ी का एक टुकड़ा पहली वार सामने आया और विशेशग्यों को संधे था कि ये रानी केट्विन का हिस्सा है जिसे शाह अबास ने मौत के घाट उतार दिया था हाथ और उसके कंदे की हड़ी का पता लगाना भारती और जोर्जियाय दोनों देशों के लिए एक एतिहासिक निरने था एक डॉक्योमेंटरी वीडियो में वाक्स में रानी के शरीर के इस हिस्से को भी दिखाया गया है इस डॉक्योमेंटरी को दो भागों में बनाया गया था आज कुछ लिबरल्स और हिपोक्रिट्स जो हिंदु खत्रे में है इसका मजाग बनाते हैं उन्हें शायद यह नहीं पता या फिर वो जानके भी अंजान बनते हैं कि अगर हिंदू आज सेफ भी है तो इसके पीछे हमारे पूरवजों के कई बलिदान चुपे हुए हैं अगर इतिहास उठा के देखा जाए तो रानी केतवन की तरह ही पता नहीं कितने लोगों के कटे हुए सर, कटे हुए हाथ और क्या क्या मिलेंगे इन्होंने इन इस्लामिक रूलर्स के हाथों जो टॉर्चर सा है और जो सैक्रिफाइसिस की है महारानी केतवन की ये दिल डहलाने वाली कहानी आज दुबारा ये प्रूफ करता है कि रैडिकल इसलाम से सिर्फ हिंदों को नहीं, पूरे दुनिया को ही कतरा है लेकिन ये लिबरल्स पाउर में आने के लिए इन आस्तीन के साब को बहुत प्यार से पालते है and the people are so dumb that they can't even understand this तो यही पर मैं वीडियो खतम करूँगा, मिलते आप से नेक्स वीडियो में, till then goodbye